आइए आज के इस वीडियो में हम लोग समझते हैं dastan को। जी हाँ, dastan किसे कहते हैं? और विजुअली बात है, मैं आप लोग को बहुत बार बताई हूँ, इनफैक्ट आप लोग जानते भी होंगे। dastan कहते हैं बहुत ही लंबी कहानी को, मतलब तवील अफसाने को ही कहा जाता है क्या dastan. आप लोगों ने सुना भी होगा, बहुत सारे लोग कहते हैं कि वो तो अपना dastan ही सुनाने लगा। dastan का मतलब क्या? बहुत ही लंबी कहानी जिसको हम लोग एक ही बैठक में नहीं पढ़ सकते हैं। मतलब dastan इतनी लंबी होती है ना, इतनी लंबी कि आप पढ़ेंगे ना तो पढ़ते पढ़ते, dastan को सुनते सुनते पढ़ते पढ़ते सुबह से शाम हो जाएगी, शाम से सुबह हो जाएगा, लेकिन dastan ख़त्म नहीं होगा। बहुत ही लंबा कहानी होता है dastan में। और वो जो कहानी होता है वो सच, मतलब रियल की घटना नहीं होती है, सच्ची कहानी नहीं होती है, बल्कि झूठी कहानी से मिलकर dastan बनता है, जिसमें ज़्यादातर भूत प्रेत चुड़ैल पिशाच जिन्नात वगैरह के बारे में ज़्यादातर जिक्र होता है dastan में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जो dastan पढ़ने वाले हैं, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि dastan बहुत ही लंबा होता है, एक ही बैठक में हम लोग नहीं पढ़ सकते हैं, पढ़ते पढ़ते सुबह से शाम, शाम से सुबह हो जाता है, लेकिन dastan नहीं ख़त्म होता है। तो जो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को dastan सुनाने वाली हूँ, तो क्या इतना लंबा ये dastan है कि सुनते सुनते सुबह से शाम हो जाएगी, शाम से सुबह हो जाएगा? जी हाँ, ये बहुत ही लंबा dastan है। dastan समझिए कि ये एक किताब है जो आज के इस वीडियो में हम लोग dastan पढ़ने वाले हैं ना, Fasana e Ajaeb नाम है। इतना तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि 12th class के उर्दू का चैप्टर नंबर 29 है Fasana e Ajaeb, यानी कि चैप्टर नंबर 29 आप लोग आज के इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। नाम क्या है? Fasana e Ajaeb. Fasana e Ajaeb नाम का ये dastan है, ठीक है। और ये dastan की एक किताब है समझिए। तो अगर मैं इस पूरी dastan को बताने लगूँ तो सुबह से शाम हो जाएगी, शाम से सुबह हो जाएगा, लेकिन ये dastan ख़त्म नहीं होगी। तो क्या ऐसा ही होने वाला है? तो बिल्कुल भी नहीं, आप लोग ऐसा नहीं सोचिए, डरिए मत, पूरा dastan नहीं हम लोग पढ़ने वाले हैं। dastan का एक छोटा सा टुकड़ा आप लोगों के बुक में दे दिया गया है। 12th class का जो उर्दू का बुक है कहकशां, उसमें ये जो Fasana e Ajaeb नाम का dastan का किताब है ना, उस किताब से एक छोटा सा कहानी, वैसे dastan में बहुत सारी कहानी होती है, बहुत सारी कहानियों से मिलकर dastan बनता है, बहुत ही लंबी कहानी होती है dastan में। तो उसी का एक छोटा सा कहानी समझिए कि आप लोगों के बुक में दे दिया गया है, जिसको आप लोगों को पढ़ना है और समझना है, ठीक है। समझिए कि ये जो dastan का किताब है ना, एक फिल्म है, फिल्म की तरह समझिए, पूरा आप लोगों को फिल्म नहीं देखना है, मतलब पूरा आप लोगों को dastan का किताब नहीं पढ़ना है, बल्कि फिल्म का आधा पार्ट, इंटरवल होता है ना, आधा ही मतलब देखना है, फिल्म को आधा ही देखना है। मतलब कि इस कहानी के, इस dastan के किताब से, मतलब इस dastan के किताब को पूरा नहीं पढ़ना है, बल्कि इसमें का एक छोटा सा एक कहानी पढ़ लेना है बस, और कुछ बात नहीं, और कोई बात नहीं है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि पूरा dastan नहीं पढ़ना है, dastan के एक छोटे से अंश यानी कि टुकड़े को पढ़ना है। और बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार कहानी है। एक बादशाह राजा रहता है, यमन का बादशाह, उसी की कहानी पढ़नी है आप लोगों को, उसी का dastan दिया गया है इस चैप्टर में आप लोगों के बुक में।
वो जो यमन का बादशाह रहता है बहुत ही नेक दिल और साफ गो रहता है, भोलापन उसके अंदर ठूस ठूस कर भरा रहता है। फिर उसकी जो सच्चाई और ईमानदारी और भोलापन जो है किस तरह उसके बेवकूफ़ी का कारण बनता है, यही आप लोगों को इस कहानी में जानना है, इस dastan में जानना है। वैसे मैं आप लोगों को पूरी कहानी एकदम स्टार्टिंग से one by one step by step करके समझाऊंगी, आप लोग टेंशन फ्री रहिए और इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन आप लोग समझ लीजिए कि नहीं छूटने वाला है, ठीक है। बस इसकी जिम्मेदारी आप लोग हम पर छोड़ दें। हर एक क्वेश्चन जो इस चैप्टर से पूछे जाएंगे आप लोग के एग्जाम में, मैं गारंटी ठोक कर बोल रही हूँ कि उस क्वेश्चन को आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे, उसको हंड्रेड परसेंट करेक्ट बना कर आएंगे, क्योंकि हर एक पॉइंट मैं कवर करा दूंगी जो कि आप लोग को इस चैप्टर में दिया गया है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले समझ लेते हैं हम लोग इस dastan के जो लिखने वाले हैं लेखक। सोचिए वो महान इंसान, उनका नाम तो जानना ज़रूरी हो जाता है ना, और उनके बारे में जानना ज़रूरी होता है हो जाता है। तो देखिए Fasana e Ajaeb ये जो dastan है इसके लेखक मुसन्निफ़ कौन है? mirza rajab Ali beg suroor, ठीक है। वो महान इंसान कौन है? mirza rajab Ali beg suroor. अब चलिए थोड़ा सा इनके बारे में ज़्यादातर डिटेल्स नहीं दिया गया है, जो जो इंपॉर्टेंट है बोर्ड पर लिख दी हूँ, इसको फटाफट समझ लेते हैं और फिर मैं आप लोग को स्टार्टिंग से ये कहानी समझिए कि dastan dastan पूरा स्टार्टिंग से मैं आप लोग को बताऊँगी और पूरी कहानी बताऊँगी पूरा <laughs> ये राजा का किस तरह ये बेवकूफ़ी का काम करता है। मतलब आप लोग सुनेंगे तो सच में इस इस राजा पर आप लोगों को बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा, सोचेंगे कि इस राजा को राजा अगर मिल जाता है ना तो उसको थप्पड़ से मारते हैं। वैसे आप लोग धैर्य रखिए, पूरा कहानी मैं आप लोगों को बताऊंगी। चलिए सबसे पहले मुसन्निफ़ यानी कि लेखक के बारे में समझ लेते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाती हूँ समझ में आता है तो लाइक तो बनता है, फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे। अगर आप लोग चैनल पर नए नए हुए मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So now without any delay let's go to start. Mirza Rajab Ali Beg Suroor की पैदाइश यानी कि इनका जन्म हुआ है सत्रह सौ पचासी नहीं सत्रह सौ पचासी नहीं तो छियासी ईस्वी में। अगर ऑप्शन में देगा सत्रह सौ पचासी तो सत्रह सौ पचासी टिक कर दीजिएगा, अगर सत्रह सौ छियासी देगा तो सत्रह सौ छियासी टिक कर दीजिएगा, दोनों तो एक साथ कभी देगा नहीं। तो अनुमान लगाकर बताया गया है कि mirza rajab Ali beg suroor की पैदाइश सत्रह सौ पचासी नहीं तो छियासी में हुई होगी, ठीक है। कहाँ पर? तो लखनऊ में। इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था मिर्ज़ा असगर अली बेग। क्या नाम था? मिर्ज़ा असगर अली बेग। आसान है। mirza rajab Ali beg suroor जो है ना वो उर्दू फ़ारसी में इनको महारत हासिल थी, मतलब उर्दू फ़ारसी दो लैंग्वेज ज़्यादातर जानते थे और प्लस अरबी की भी कुछ, मतलब उतना अरबी में ज़्यादा महारत हासिल नहीं थी, लेकिन अरबी लैंग्वेज को भी ये थोड़ा बहुत जानते थे। तो आप कह सकते हैं कि उर्दू फ़ारसी और अरबी तीनों लैंग्वेज में mirza rajab Ali beg suroor की पकड़ थी, ठीक है। mirza rajab Ali beg suroor के उस्ताद यानी कि टीचर का नाम क्या था? याद रखिएगा आगा नवाजिश। ये जो आगा नवाजिश रहते हैं ना, ये मीर सोज के शागिर्द रहते हैं। हो सकता है कि क्वेश्चन पूछ दे कि mirza rajab Ali beg suroor के उस्ताद आगा नवाजिश किसके शागिर्द यानी कि किसके स्टूडेंट्स थे? तो ऑप्शन में दिया रहेगा मीर सोज। अब बिहार बोर्ड का कोई भरोसा नहीं है, कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो याद रखना है यहाँ पर mirza rajab Ali beg suroor के जो उस्ताद यानी कि टीचर है वो कौन है? वो है आगा नवाजिश। आगा नवाजिश कौन है? तो mirza rajab Ali beg suroor के टीचर हैं। लेकिन ये जो आगा नवाजिश है ना, ये किसके स्टूडेंट है? आगा नवाजिश किसके स्टूडेंट है, किसके शागिर्द हैं? तो मीर सोज के शागिर्द हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। mirza rajab Ali beg अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा सफ़र किए थे, इधर से उधर, इधर, कभी इस शहर से उस शहर, कभी उस शहर से इस शहर, मतलब घूमते ही रहते थे। ज़्यादातर ये यात्रा करने में ही अपनी ज़िंदगी व्यतीत कर दिए, आप बोल सकते हैं। mirza rajab Ali beg suroor लखनऊ में पैदा हुए थे, लखनऊ से बड़े हुए, बड़े होने पर कुछ नौकरी के सिलसिले में कानपुर गए, फिर कानपुर से लखनऊ आए। लखनऊ आए थे तो हुआ ये कि अहद वाजिद अली शाह यानी कि वाजिद अली शाह के ज़माने में जब भारत पर किसका राज था बोल सकते हैं, किसका अहद चल रहा था, किसका काल, तो वाजिद अली शाह की। तो वाजिद अली शाह का के ज़माने में पचास रुपये महीना पर ये जॉब कर रहे थे। अहद वाजिद अली शाह, याद रखिएगा, अहद वाजिद अली शाह में यानी कि वाजिद अली शाह के ज़माने में mirza rajab Ali beg suroor कितने रुपए महीना पर ये नौकरी करते थे? तो पचास रुपया महीना पर। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई। अब देखिए, जब पचास रुपये महीने पर ये नौकरी करने लगे, लग गए, नौकरी करने लगे, आराम से इनको काम मिल गया, तो उसी वक्त इनकी इनकी जो दूसरी बीवी है ना, दूस, इनकी दो शादी हुई थी। पहली जो बीवी वो वो कहाँ थी? वो कानपुर में रहती थी। mirza rajab Ali beg suroor की दो बीवियाँ थी। पहली बीवी कानपुर में रहती थी, दूसरी बीवी लखनऊ में रहती थी। ठीक है, तो लखनऊ से कानपुर गए थे mirza rajab Ali beg suroor, और कानपुर से फिर लखनऊ आए थे, और लखनऊ में इनको पचास रुपये महीना का नौकरी मिल गया, तो पचास रुपये महीने पर ये नौकरी करना स्टार्ट कर दिए। और उसी समय, मतलब समझिए कि उसी साल इनकी दूसरी बीवी का इंतकाल हो गया। जब दूसरी बीवी का इंतकाल हो गया तो उसी वक्त इनकी पहली बीवी का भी तबीयत ख़राब था। ठीक है, और उसी में क्या हो गया, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो गई। और अठारह सौ सत्तावन आप लोग जानते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति भारत की पहली स्वतंत्रता संग्राम आप बोल सकते थी। तो अठारह सौ सत्तावन की बगावत के बाद अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई, भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम बोल सकते हैं आप। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बगावत के बाद एक महाराजा थे, महाराजा बनारस। महाराजा बनारस ने सौ रुपये महीने पर मुलाजिम रखा। महाराजा बनारस जो थे ना, वो mirza rajab Ali beg suroor को नौकरी दिए। कितने रुपए महीने मिलता था? तो सौ रुपये महीने पर नौकरी दिए महाराजा बनारस, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, जुलाई 1859, जुलाई अठारह सौ उनसठ में बनारस पहुंच गए mirza rajab Ali beg suroor, और चंद दिनों के बाद वो रामनगर गए थे। देखिए, रामनगर उस वक्त बनारस में ही था। ठीक है, तो जुलाई अठारह सौ उनसठ में बनारस पहुंचे थे mirza rajab Ali beg suroor, और फिर चंद यानी कि कुछ दिनों के बाद वो रामनगर चले गए, और रा, रामनगर में ही ये दस साल रहे थे, मतलब ज़िंदगी व्यतीत किए 10 साल रामनगर में ही, और रामनगर में ही इनका इंतकाल हो गया। कब? 1869, यानी कि 1869 में। ठीक है, देखिए 1859 में आए थे कहाँ? बनारस, और बनारस से कुछ दिनों के बाद रामनगर चले आए और राम रामनगर में 10 साल रहे, यानी कि अठारह सौ उनसठ में 10 साल जोड़ेंगे तो अठारह सौ उनहत्तर होगा ना, तो अठारह सौ उनहत्तर में mirza rajab ali beg suroor का इंतकाल हो गया और इनको दफन कर दिया गया पंच पट्टी के कब्रिस्तान में। ठीक है, तसनीफ़ की बात कर लें, इनका ये जो fasana e ajaeb नाम का dastan का किताब है, इस किताब को mirza rajab ali beg suroor कानपुर में ही लिखे थे। ठीक है, कहाँ पर लिखे थे? कानपुर में। कब? 1825 ईस्वी को। क्वेश्चन कहीं से भी घुमा फिरा कर पूछे, आप लोगों को 100% करेक्ट आंसर देना है, इसीलिए हर एक एक पॉइंट मैं आप लोगों को बता देती हूँ। mirza rajab ali beg suroor को जो है ना मौसीकी से भी बहुत ज़्यादा लगाव था, म्यूज़िक संगीत आप बोल सकते हैं। इनकी कुछ किताबों का नाम याद रखिएगा, सुरूर सुल्तानी, शगुफ़ मोहब्बत, सबस्तान सुरूर, गुलजार सुरूर, Fasana e Ibrat वगैरह वगैरह बहुत सारे इनके किताब हैं। ये ज़्यादातर शेर व शायरी में फ़ेमस नहीं हो पाए, dastan ज़्यादातर मतलब इनका फेमस हुआ और dastan के फेमस और सबसे ज़्यादा फेमस हुआ था मशहूर fasana e ajaeb नाम का dastan, जिसका आप लोगों को एक छोटा सा कहानी आज के इस वीडियो में पढ़ना है। ठीक है, तो ये सबसे ज़्यादा फेमस हुआ था, जिसकी वजह से mirza rajab ali beg suroor का नाम चारों तरफ होने लगा और ये शेर व शायरी की दुनिया में उतना मशहूर नहीं हो पाए जितना dastan निगारी में ये फेमस हुए थे। ठीक है, चलिए अब स्टार्टिंग से मैं आप लोगों को ये dastan को समझाती हूँ, पूरा dastan kya hai स्टार्टिंग से सुनिएगा। यमन का बादशाह था, आप लोग पूरा एक्साइटेड है ना, ध्यान से सुनिएगा कहानी ये dastan. और अभी तक आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो तुरंत लाइक कर दें, क्योंकि मैं कहानी dastan बताना स्टार्ट करूंगी सुनाना तो उसी दुनिया में आप लोग खो जाएंगे। तो इसलिए आप लोग पहले ही अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो फटाफट लाइक कर दे, शेयर कर दे। अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए समझिए पूरा dastan एकदम स्टार्टिंग से। यमन का एक बादशाह था, यमन एक देश है, ठीक है, तो यमन का एक बादशाह यानी कि राजा था, वो बहुत ही ज़्यादा नेक दिल था, साफ गो, ईमानदार, सच्चा, बहुत ही ज़्यादा सच्चा, मतलब ईमानदारी तो इसके अंदर ठूस ठूस कर भरी हुई थी। अपने आवाम की बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट करता था, अपनी आवाम की बातों को सुना सुनता था, उनके दुख दर्द को समझता था, सुख में शामिल होता था। आप बोल सकते हैं ना, कोई कमी नहीं थी। बादशाह का जो गुण होना चाहिए इसके अंदर ठूस ठूस कर भरा हुआ था यमन का बादशाह। इसकी ईमानदारी और सच्चाई को देखकर यमन के जो लोग हैं, यानी कि जितने भी आवाम है, जनता, वो बादशाह को फरखंदा बख्त कहते थे। क्या कहते थे? फरखंदा बख्त। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जा चुका है और हो सकता है कि आप लोग के एग्जाम में इस साल पूछ दे, तो याद रखिएगा बादशाह को क्या कहा जाता था? फरखंदा बख्त, फरखंदा बख्त, फरखंदा बख्त।
और एक और नाम से इसको लोग बुलाते थे, खुदा दोस्त के नाम से, क्योंकि इतना ज़्यादा ईमानदार था ना, दोस्त की तरह अपने आवाम के साथ रिलेशन रखता था, मतलब दोस्त की तरह अपने जनता के साथ बिहेव करता था ये बादशाह, ठीक है। अब आप बोल सकते हैं ना, बहुत ही अच्छा राजा था। और इसकी सच्चाई और ईमानदारी के कारण ही बादशाह के जितने भी आवाम हैं, जनता, सभी लोग बादशाह को क्या बुलाते थे, फरखंदा बख्त, और एक और नाम क्या है, खुदा दोस्त। ये भी लिख दे रही हूँ ताकि आप लोग भूले नहीं, खुदा दोस्त, ठीक है। लोग खुदा दोस्त के नाम से भी बादशाह को बुलाते थे कि खुदा के दोस्त हैं जो कि इस ज़मीन पर उतरे हैं और आवाम की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं, उनकी बातों को, दुख दर्द को सुना करते हैं, तो इसीलिए बहुत। और बादशाह इतना ईमानदार था ना कि इसके यहाँ, इसके महल में कोई भी अगर साइल आ जाता था, साइल कहते हैं मांगने वाले को, तो कोई भी साइल आ जाता था तो बादशाह उसको मतलब बिना दिए खाली हाथ तो भेजता ही नहीं था, कुछ ना कुछ देता ही था। अगर बादशाह के पास कुछ भी ना, अब इस, ये खुद बादशाह था, राजा था, इसके पास किस चीज़ की कमी होगी, हर चीज़ मौजूद था महल में। तो कोई भी साइल आता बादशाह के पास तो बादशाह उस साइल को खाली हाथ कभी नहीं भेजता था, कुछ ना कुछ ज़रूर देता था, ठीक है। तो इसी बात का फ़ायदा जो है ना, एक साइल उठाया, एक साइल आया बादशाह के पास इनके महल में और आकर बोला बादशाह कि सभी लोग आपको खुदा दोस्त और फरखंदा बख्त के नाम से जानते हैं, आपकी आवाम आपको खुदा दोस्त कहती है, आपके चर्चे चारों तरफ है, लेकिन मैं आपको खुदा दोस्त नहीं मानता, मैं आपको सच्चा और ईमानदार मानता ही नहीं। अगर आप सच में सच्चे और ईमानदार हैं तो जो मैं कहता हूँ, जो मैं आपसे मांगता हूँ, वो फिर हमको दीजिए, तभी मैं समझूंगा कि हाँ आप ईमानदार हैं। अब ये बादशाह उस साइल की बात सुनकर शॉक्ड में आ गए, बोले कि कौन कहता है कि मैं खुदा दोस्त नहीं हूँ? बिल्कुल, मैं हर इंसान की मांग को पूरा करता हूँ। आज तक जो भी मेरे महल में साइल आया है उसको खाली हाथ मैंने आज तक नहीं लौटाया है। बोलो तुम क्या मांगना चाहते हो, मैं तुमको जो तुम जो जो भी तुम मांगोगे मैं तुमको दूंगा, बताओ तुम्हारी क्या ख्वाहिश है। तो वो जो साइल है इसी इसी लम्हे का, इसी वक्त का फ़ायदा उठाया। वो जो साइल है वो बादशाह से बोला कि मुझे आपकी तख्त व ताज तीन दिन के लिए चाहिए, यानी कि आप हमको तीन दिन के लिए बादशाह बना दीजिए, यानी कि यमन का बादशाह हमको बना दीजिए, हम राज करेंगे तीन दिन, ये हमारी मांग है, पूरा कीजिए। अब बादशाह बोले कोई दिक्कत नहीं है। सबसे बड़ी बेवकूफ़ी गलती यहाँ पर की है, ये भी उतनी बड़ी गलती नहीं है, इसके आगे भी और ढेर सारी गलती है, वो मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो बादशाह क्या किया, यमन का बादशाह, वो उस साइल को तीन दिन के लिए बादशाह बना दिया, ये प्रूफ करने के लिए कि वो सच्चा और ईमानदार है और सभी लोग उसको खुदा दोस्त मानते हैं। ये साबित करने के लिए उस साइल को बादशाह क्या बना दिया, तीन दिन के लिए राजा बना दिया, बादशाह बना दिया यमन का। तीन दिन तक खूब राज किया वो साइल, राजा बनकर बहुत ज़्यादा राज किया, पूरा यमन मुल्क था, अवाम पर राज किया, तख्त ताज उसको मिल गया था, बहुत ज़्यादा खुश था। जब तीन दिन बीत गए और तीन दिन के बाद जो यमन के बादशाह थे वो आए उस साइल के पास, जो तीन दिन के लिए वो राजा बना था, उस साइल के पास आए और आकर बोले कि देखो तुम्हारा तीन दिन पूरा हो गया, अब मेरा तख्त ताज वापस लौटाओ, मेरी गद्दी वापस करो और मेरा मतलब मेरा आप बोल सकते हैं पोस्ट जो है मुझको दे दो, मतलब जो मैं बादशाह बना हूँ, अब मैं बादशाह हूँ, लाओ तुम्हारा तीन दिन पूरा हो गया। तो वो जो साइल है, ये तो वो साइल जो है वो बोला कि ये तो आपकी परीक्षा थी, मतलब मैं आपका इम्तिहान ले रहा था कि आप तीन दिन के लिए आप हमें बादशाह बना दे रहे हैं कि नहीं, आप ईमानदार और सच्चे हैं कि नहीं, ये तो मैं परीक्षा ले रहा था आपकी। अब मैं चाहता हूँ कि मैं इस पूरे मुल्क पर हमेशा के लिए राज करूँ, आप हमको अब हमेशा के लिए बादशाह बना दीजिए। यमन जो मुल्क था वहाँ का, ये मतलब बोला वो साइल बादशाह से कि आप हमको हमेशा के लिए अपनी तख्त व ताज दे दीजिए, हमेशा के लिए यहाँ का बादशाह बना दीजिए। अब देखिए, अब वो जो बादशाह था यहाँ पर दूसरी सबसे बड़ी गलती किया कि हमेशा के लिए उस साइल को यमन का बादशाह बना दिया। सोचिए, एक साइल मांगने वाला आकर किसी इंसान से तख्त व ताज मांग लिया, बादशाहत मांग ली, और वो इतना गधा बादशाह था कि तीन दिन के लिए चलो बना दिया, लेकिन हमेशा के लिए क्या ज़रूरत था बनाना। दूसरी सबसे बड़ी गलती किया बादशाह। अब हमेशा के लिए तो उस साइल को बादशाह बना दिया। अब वो आराम से साइल जो है ना यमन मुल्क पर राज करने लगा, उसकी ज़िंदगी वाहवाही हो गई। मतलब अब कोई इंसान एक फ़कीर के जैसा है और उसको डायरेक्ट राजा के पोस्ट पर बैठा दीजिए तो कितना उसको सुकून मिलेगा, कितनी खुशी होगी। तो वो तो अपनी ज़िंदगी चैन से जी रहा था। साइल राजा बन गया था, मुल्क पर राज कर रहा था, किसी चीज़ की कमी नहीं, हर एक चीज़ महल में अवेलेबल था, आराम से सोचा सोता था, फल वगैरह खाता था, सोना और चांदी की कमी नहीं, सब कुछ था आराम से। लेकिन अब हाल सुनिए पुराने वाले बादशाह की, जिसको लोग फरखंदा बख्त और खुदा दोस्त कहते थे। ये दो सबसे बड़ी गलती किए थे। पहली गलती किए थे तीन दिन के लिए बादशाह बना दिए, और दूसरी सबसे बड़ी गलती की कि हमेशा के लिए बादशाह बना दिए साहिल को। अब देखिए, अब इनको यमन मुल्क को छोड़कर जाना पड़ा। अब ये जो पुराने वाले बादशाह हैं, यमन के बादशाह, जिसको फरखंदा बख्त कहा जाता था, अब अपने बीवी और दो इनके बच्चे थे, एक नौ साल का बेटा था, एक पाँच साल का बेटा था। दोनों बच्चों को और अपनी बीवी को साथ में लिए और शहर से निकल पड़े। अब शहर को छोड़कर इनको जाना पड़ा। शहर से निकलकर दूसरे शहर में एंटर किए। एक ढाबा रास्ते में दिखाई दिया तो जाकर सोचे कि चलो यहाँ पर कुछ खा लेते हैं। तो बादशाह अपने बीवी बच्चों को ढाबा के पास लेकर गए खाने के लिए। तभी वहाँ पर एक सौदागर आया। सौदागर कहते हैं व्यापारी को, जो व्यापार करता है। तो सौदागर आया और बोला कि देखिए मेरी बीवी की डिलीवरी होने वाली है, कभी भी कुछ भी हो सकता है और कोई भी हकीम आस पड़ोस में, मतलब चारों तरफ कहीं भी हकीम नहीं दिख रहा है, डॉक्टर नहीं दिख रहा है, आप अपनी बीवी को हमारे साथ जाने दीजिए कृपया करके। तो अब बादशाह बहुत ज़्यादा भावुक हो गए और अपनी बीवी को बोले कि जाओ सौदागर की बीवी को तुम हेल्प कर दो, उसकी डिलीवरी होने वाली है, जाकर मदद कर दो। मदद करना तो पुण्य का काम होता है, मतलब उससे सवाब मिलता है, जाओ मदद कर दो, ठीक है। अब क्या किए बादशाह अपने बीवी को सौदागर के साथ भेज दिए। सौदागर घोड़े पर बैठाया बादशाह की बीवी को और इतना तेज लेकर भागा ना कि दोबारा लौट कर नहीं आया लेकर।
मतलब बादशाह की बीवी खूबसूरत थी, देखा होगा सौदागर की बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, इसको किडनैप कर लेते हैं। तो जाकर डायरेक्ट बादशाह से बोला कि झूठ बोला कि मेरी बीवी की डिलीवरी होने वाली है, आप अपनी बीवी को मेरे साथ भेज दीजिए, कोई डॉक्टर कोई हकीम नहीं मिल रहा है। तो बादशाह क्या किए, नेकदिल इंसान से फरखंदा वक्त थे, अपनी बीवी को भेज दिए बिना सोचे समझे, किसी दूसरे के हाथ में दे दिए अपनी बीवी को। अब वो सौदागर इतना तेज़ लेकर भागा कि दोबारा वापस लेकर नहीं आया। अब इधर बादशाह इंतज़ार कर रहे थे कि अब सौदागर मेरी बीवी को लाएगा लाएगा। देखते देखते इंतज़ार करते करते सुबह से शाम हो गई, शाम से अब रात होने वाली थी, मतलब सुबह से दोपहर, दोपहर से शाम, अब रात होने वाली थी। अब बादशाह को टेंशन होने लगा कि सौदागर मेरी बीवी को नहीं लेकर आया, पता नहीं कहाँ रखा है। अब बताइए वो सौदागर बादशाह की बीवी को लेकर वापस आने वाला था? बिल्कुल भी नहीं, वो तो फुर हो गया था, लेकर किडनैप कर कर लेकर चला गया बीवी को। तीन दो चीज़ें अभी इनके हाथ से चली गई है। सबसे पहला तो तख्त ताज चला गया, दूसरी इनकी बीवी चली गई, सौदागर लेकर भाग गया। किसकी बेवकूफ़ी के कारण? सिर्फ बादशाह की बेवकूफ़ी बेवकूफ़ी के कारण। कम से कम ये सोचते ना कि वो सौदागर सही बोल रहा है कि नहीं, कम से कम ये भी साथ में चले जाते देखने के लिए सौदागर सही बोल रहा है कि नहीं, लेकिन नहीं, अकेले भेज दिया अपनी बीवी को। अब वो लेकर भाग गया। अब ये शाम हो गया, शाम होने वाला था, तो बादशाह को टेंशन हुई कि अभी तक सौदागर बीवी को नहीं लेकर आया मेरे, चलो ढूंढते हैं। अपने दोनों बच्चों को लेकर और रास्ते से रास्ते में निकल पड़े। अपने बीवी को चारों तरफ ढूंढ रहे थे। जाते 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 रास्ते में एक दरिया मिला, नदी आप बोल सकते हैं, दरिया। तो बादशाह सोचे कि क्यों ना इस दरिया को तैर कर पार किया जाए। तो अपने बड़े वाले बेटे जो कि नौ साल का था, अपने बड़े वाले बेटे को दरिया के किनारे खड़े खड़े कर दिए और छोटे बेटे जो कि पाँच साल का था उसको अपने कंधे पर रखकर और तैरने लगे नदी में, मतलब दरिया में तैर कर दरिया को पार करने लगे। जैसे ही बीच नदी में पहुँचे ना, अपने छोटे बेटे यानी कि पाँच साल का जो बेटा था उसको कंधे पर रखे थे और तैर रहे थे। जैसे ही बीच नदी में पहुँचे वैसे ही जो साइड में नौ साल का बड़ा बेटा उनका खड़ा था ना, उसको भेड़िया उठाकर लेकर जाने लगी। बेटा चिल्लाया, पापा बचाइए, पापा तो नहीं है, बाबा बचाइए, बाबा बाबा बचाइए। वो अब चिल्लाएगा। जैसे ही बादशाह जो है अपने बेटे को जो भेड़िया लेकर जा रही थी घूम कर ऐसे देखे, वैसे ही जो छोटा बेटा उनके कंधे पर था पाँच साल का, वो दरिया में गिर गया और दरिया नदी का जो पानी है उनके छोटे बेटे को बहा कर लेकर चली गई। अब बताइए कितने बड़े कितने बड़े बेवकूफ़ है बादशाह। उनका बड़ा बेटा भी गया, उसको भेड़िया उठा कर लेकर चली गई। छोटा बेटा को पानी मतलब नदी का पानी दरिया जो है बहा कर लेकर चली गई। तो बड़ा बेटा भी गया, छोटा बेटा भी गया, उनकी बीवी भी गई, तख्तो ताज भी गया। बादशाह के हाथ में क्या बचा? ज़ीरो बटा लुल, कुछ भी नहीं। ये सब क्यों क्यों हुआ? बादशाह की बेवकूफ़ी के कारण। कोई भी डिसीज़न लेने से पहले बादशाह एक बार भी सोचा नहीं सोचा।
वो साइल आकर इनको बादशाह से आकर तीन दिन के लिए बादशाहत मांगी साइल, तो बिना सोचे समझे बादशाह ने तीन दिन के लिए उस साइल को मांगने वाले को बादशाह बना दिए। चलो ये तो ठीक है, तीन दिन के लिए बनाए ठीक है, लेकिन दूसरी सबसे बड़ी गलती किए थे कि वो जब साइल बोला कि हमें हमेशा के लिए बादशाह बना दीजिए, तो ये बादशाह जो है हमेशा के लिए बादशाह बना दिया उस साइल को, सबसे बड़ी गलती। और उसके बाद से जब ये मुल्क छोड़कर दूसरे मुल्क में गए, दूसरे शहर में, तो इनकी बीवी को सौदागर आकर बोला कि मेरी बीवी की डिलीवरी होने वाली है। यहाँ पर भी बिना सोचे समझे डिसीजन ले लिया बादशाह और अपनी बीवी को सौदागर के साथ अकेले भेज दिया। सोचिए, काश ये सोचता, कोई भी डिसीजन लेने से पहले ये सोचता, सौ बार सोचता और तब डिसीजन लेता, तो इसके साथ इस तरह की घटना नहीं, नहीं, नहीं ना होती। इसकी बीवी भी चली गई और प्लस बेटा दोनों देखिए, छोटे बेटे को कंधे पर रखकर दरिया पार करा रहा था और बड़े बेटे को क्या कर रहा था, साइड में खड़ा कर दिया था। उससे अच्छा नाव ले लेता, नाव में बैठा कर सभी साथ में जाते, दरिया पार करते। लेकिन देखिए इसकी भी बेवकूफ़ी, कम से कम नाव ले लेता। अब साइड में खड़ा कर दिया बड़े बेटे को और कंधा में रख लिया छोटे बेटे को और दरिया पार कराने लगा। साइड में जो बड़ा बेटा खड़ा था उसको भेड़िया लेकर चली गई और जैसे ही बड़ा बेटा चिल्लाया कि बचाइए बाबा हमको, वैसे ही बाबा देखे घूमकर तो छोटा बेटा कंधे से गिर गया दरिया में और दरिया का पानी उसको बहा कर लेकर चली गई। तो इनके पास क्या बचा बताइए, कुछ भी तो नहीं। इनका घर परिवार सब कुछ उजड़ गया, छोटा बड़ा बेटा, इनकी बीवी, तख्त ताज सब कुछ चला गया। और यहीं पर आपकी कहानी ख़त्म हो जाती है। इसके आगे की भी कहानी है, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, dastan छोटा नहीं होता है, बहुत बड़ा होता है। तो पूरा dastan का किताब आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा पूरी कहानी समझने के लिए। तो ये सारी बात थी और यहीं पर कहानी ख़त्म हो जाता है। लेकिन इस dastan से, इस कहानी से आप लोग को सीख क्या मिलती है? सीख यही मिलती है कि कोई भी निर्णय, कोई भी डिसीज़न लेने से पहले इंसान को अच्छे से जांच परख कर लेना चाहिए। उस चीज़ के बारे में मतलब दस बीस बार सोच लेना चाहिए कि जो हम निर्णय ले रहे हैं क्या वो सही है कि गलत है। काश ये बादशाह सोचता कोई भी निर्णय लेने से पहले, डिसीज़न लेने से पहले, तो इसके हाथ में सब कुछ होता है, इसका तख्त ताज भी होता है, इसके बाल बीवी बच्चे भी होते हैं। तो इस तरह आप लोगों को भी नहीं करना है। अक्सर लोग जो है ना गुस्सा में आकर, क्रोध में आकर, गुस्सा में आकर गलत निर्णय ले लेते हैं। आप लोगों को ऐसा नहीं करना है। गुस्सा आए, आराम से एक रूम में चले जाइए, एक गिलास पानी पीकर सबसे पहले अपने माइंड को ठंडा कीजिए। गुस्सा में तो कभी भी कोई भी डिसीज़न नहीं, नहीं लेना चाहिए, क्योंकि गुस्सा में कोई भी डिसीज़न अगर इंसान लेता है तो बाद में उसको पछताना ही पड़ता है। आप गुस्सा में कभी भी सही डिसीज़न ले ही नहीं सकते हैं। खैर यहाँ पर तो इसकी बादशाह ये गुस्सा तो नहीं था, इसकी सबसे बड़ी बेवकूफ़ी थी। लेकिन आप लोगों को इससे सीख क्या मिलती है, कोई भी निर्णय लेने से पहले उसके बारे में जांच परख करना चाहिए। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
तो चलिए इसी के साथ आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। और अभी तक आप लोग वीडियो को शेयर नहीं किए हैं तो शेयर ज़रूर करें और कमेंट में लिख कर बताएं कि आप लोगों को ये dastan, ये कहानी कैसी लगी। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाती हूँ समझ में आता है तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आ रही है, ताकि हमको भी तो पता चले कि आप लोगों को समझ में आ रही है कि नहीं। तो कमेंट में लिख कर बताएं कैसा लगा आप लोगों को वीडियो, पूरी कहानी कैसी लगी, जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया है कि नहीं। कमेंट बॉक्स किस लिए बनाया गया है, अपने फीलिंग्स, अपने जज्बातों को लिख कर जाहिर करने के लिए। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।